स्वागत आपका target ssc 2020 में। आज हम डिस्कस करेंगे Static gk series का टॉपिक नंबर 33। इससे पहले हम 32 टॉपिक कर चुके हैं। हर एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है। अगर Static gk की बात करें तो 15 टू 20 क्वेश्चन आपके एग्जाम में जीके सेक्शन में पूछे जाते हैं Static gk से, इसलिए जीके सेक्शन में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल आपका रखता है Static gk. कोशिश करना एक अलग से नोटबुक बनाने की ताकि रिविजन करने में आसानी हो, और एग्जाम से पहले टारगेट रखना है Static gk का 2 या 3 बार रिविजन करने का, ताकि 15 टू 20 मार्क्स जो है स्टैटिक, अ, जीके सेक्शन में वो कवर हो जाए Static gk से। तो आज का टॉपिक नंबर थर्ट-, 33 हमारा रहेगा प्रमुख समाधि स्थल एवं संबंधित व्यक्ति। और इससे पहले 32 टॉपिक हम कर चुके हैं, सभी वीडियोस प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। टारगेट हमारा 45 प्लस टॉपिक करने का, यानी 45 टॉपिक्स हम करेंगे। इसके अलावा 45 प्लस उसके आ-, आगे अगर हम टॉपिक करते हैं तो जो भी टॉपिक हमें लगेगा इंपॉर्टेंट है Static gk के हिसाब से वो हम करेंगे, लेकिन 45 टॉपिक तक आपका लगभग Static gk complete हो जाना चाहिए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक नंबर 33 जो कि इंपॉर्टेंट रहेगा, प्र-, प्रमुख समाधि स्थल और उनसे संबंधित व्यक्ति। तो स्टार्ट करते हैं 33 टॉपिक नंबर। तो फर्स्ट आपका समाधि स्थल का नाम है राजघाट। तो राजघाट बताना है किसके समाधि स्थल है। तो राजघाट अगर पूछता है तो महात्मा गांधी की समाधि स्थल का नाम क्या है, राजघाट। अब यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो भी हम बनते हैं देख लेते हैं। तो राजघाट कहाँ पे है, दिल्ली में यमुना नदी के किनारे ये स्थित है और राजघाट में महात्मा गांधी की समाधि स्थल है, ठीक है, ये चीज़ है। तो 1948 यानी 30 जनवरी 1948 को गांधी जी की हत्या कर दी गई थी और कैसे, गोली मारकर। कहाँ पे, नई दिल्ली में स्थित एक बिरला भवन है वहाँ पर। तो फर्स्ट हमारा राजघाट याद रखना महात्मा गांधी की समाधि स्थल का नाम है। विजय घाट अगर पूछेगा सेकंड तो विजय घाट हो जाएगा लाल बहादुर शास्त्री जी के समाधि स्थल का नाम। लाल बहादुर शास्त्री की अगर बात करें तो पूर्व प्रधानमंत्री हमारे रह चुके हैं श्री लाल बहादुर शास्त्री जी। और इसके बाद 11 जनवरी 1966 को लाल बहादुर शास्त्री जी की तत्कालीन सोवियत संघ के ताशकंद में रहस्यमयी परिस्थिति में इनकी मृत्यु हुई है। बाकी वह पाकिस्तान के साथ संधि करने वहां पे गए थे। तो विजय घाट सेकंड आपका हो जाएगा लाल बहादुर शास्त्री जी। थर्ड आपका है किसान घाट। तो किसान घाट किसकी समाधि स्थल का नाम है, तो चौधरी चरण सिंह जी की समाधि स्थल का नाम हो जाएगा किसान घाट। अच्छा, चौधरी चरण सिंह जो है भारत के पांचवें ये प्रधानमंत्री थे और 1979 से 1980 तक ये प्रधानमंत्री रहे। इसके बाद किसानों के नेता भी ये माने जाते हैं। और बाकी यहाँ पे डिस्कस में अगर आप डिटेल में आप पढ़ना चाहते हो तो डिटेल में आप पढ़ सकते हो यहाँ पे वीडियो को पॉज करके। बाकी यहाँ पे, आ, ज़्यादा कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं पूछता है। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे लास्ट में इन्होंने दिया है कि राजघाट के बराबर में किसान घाट के लिए इन्होंने ज़मीन दे दी। तो क्यों ज़मीन दी, ये सभी चीज़ें आपको यहाँ पे जितना भी दे रखा है पैराग्राफ वहाँ पे आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो बाकी ये चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है तो इसलिए ज़्यादा यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करना है। किसान घाट चौधरी चरण सिंह याद रखना पांचवें प्रधानमंत्री थे, 1979 से 80 तक ये प्रधानमंत्री रहे और 1987 में इनकी मृत्यु हुई।
नेक्स्ट है वीर भूमि किसकी समाधि स्थल का नाम है? तो राजीव गांधी जी की। और 1984 में इंदिरा गांधी जी की हत्या के बाद राजीव गांधी जी प्रधानमंत्री बने, तो ये भी याद रखना राजीव गांधी कि, किसके पुत्र हैं? इंदिरा गांधी, ठीक है। तो राजीव गांधी प्रधानमंत्री बने इंदिरा गांधी जी के बाद 1984 में, और 1989 में आम चुनाव में यानी कांग्रेस की उनकी हार हो गई थी। तो इसके बाद 1991 में जब वो चुनाव प्रचार कर रहे थे, आम चुनाव के प्रचार के दौरान तमिलनाडु के श्री पेरम्बुदुर में एक बम विस्फोट में उनकी मौत हुई, ठीक है। बाकी वीरभूमि याद रखना राजीव गांधी जी की समाधि स्थल का नाम हो जाएगा। फाइव आपका महाप्रयाण किसकी समाधि स्थल का नाम है? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की समाधि स्थल का नाम हो जाएगा महाप्रयाण। तो कुछ इंपॉर्टेंट डिस्कस कर लेते हैं। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी याद रखना फर्स्ट प्रेसिडेंट, पहले राष्ट्रपति थे और इनका जो कार्यकाल था वो 1950 से लेकर 1962 तक ये रहा, ठीक है। यानी 1962 में अवकाश प्राप्त करने पर उन्हें जो है भारत रत्न की सर्वश्रेष्ठ उपाधि से भी सम्मानित किया गया और 28 फरवरी 1963 में उनका निधन हुआ। बाकी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की समाधि जो है कहाँ पे स्थित है? पटना के बांस घाट के महाप्रयाण घाट पर स्थित है, ठीक है। तो बाकी यहाँ पे ज़्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करेंगे, बस याद रखना ये फर्स्ट प्रेसिडेंट थे, पहले राष्ट्रपति थे, भारत रत्न इन्हें मिला था, फर्स्ट पर्सन थे 1962 में और 1963 में इनकी मृत्यु हुई और ये जो राष्ट्रपति रहे 1950 से लेकर 1962 तक। नेक्स्ट आपका है नारायण घाट किसकी समाधि स्थल का नाम है? तो गुलजारी लाल नंदा इसका राइट हो जाएगा। बाकी थोड़ा हम डिस्कस कर लेते हैं, थोड़ा इंपॉर्टेंट चीज़। गुलजारी लाल नंदा जी जो है एक भारतीय राजनीतिज्ञ थे और जन्म अगर बात करें तो एटीन नाइन्टी नाइन में, एटीन नाइन्टी एट में सियालकोट पंजाब में हुआ था और इसके बाद दो बार ये भारत के कार्यवाहक प्रधानमंत्री भी बनाए गए। तो इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि दो बार ये भारत के कार्यवाहक प्रधानमंत्री बनाए गए। फर्स्ट बार, पहली बार पंडित जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु के बाद 1964 में और दूसरी बार लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु के बाद 1966 में। तो 100 वर्ष की अवस्था में इनका निधन हुआ, यानी 1998 में इनकी मृत्यु हो गई। तो यहाँ पे नारायण घाट गुलजारी लाल नंदा जी के और बाकी ये दो बार कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने, इंपॉर्टेंट चीज़ 1964 में और 1966 में, बाकी 1998 में इनकी मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट है सेवेंथ आपका शांति वन। तो शांति वन किसकी समाधि स्थल का नाम है? जवाहरलाल नेहरू जी की। और जवाहरलाल नेहरू जो है स्वतंत्र भारत की पहले प्रधानमंत्री ये थे, ठीक है। स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री अगर पूछेंगे तो जवाहरलाल नेहरू जी और इनकी समाधि स्थल का नाम हो जाएगा शांति वन। कहाँ पर स्थित है? दिल्ली में।
नेक्स्ट है एट वाला शक्ति स्थल। शक्ति स्थल किसकी समाधि स्थल का नाम है? इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी जो कि भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री थी, ठीक है, भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री बोलेंगे तो इंदिरा गांधी राइट हो जाएगा। और यह स्थान भारत की राजधानी दिल्ली में, यानी दिल्ली में इनके शक्ति स्थल यहाँ पे समाधि स्थल है। और इंदिरा गांधी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि लगातार तीन बार प्रधानमंत्री रही, ठीक है। हर एक पर्सन्स के बारे में हर एक, ठीक है, जो भी इंपॉर्टेंट लाइन है, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो यहाँ पे बता रहा हूँ। एक तो ये फर्स्ट भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री थी, ठीक है। सेकंड है कि ये तीन बार भारत की लगातार तीन बार ये प्रधानमंत्री रही और चौथी बार के कार्यकाल में इनकी हत्या कर दी गई थी। तो यहाँ पे शक्ति स्थल याद रखना इंदिरा गांधी जी की समाधि। नेक्स्ट है अभय घाट। तो अभय घाट जो है मोरारजी देसाई जी की समाधि स्थल का नाम है। अगर मोरारजी, मोरारजी देसाई की अगर बात करें तो भारत के सिक्स यानी छठवें प्रधानमंत्री ये थे मोरारजी देसाई जी। इनका जन्म अगर बात करें, अगर इनका बात स्थान की अगर बात करें जहाँ पे इनका समाधि स्थल है वो अहमदाबाद गुजरात में है। मोरारजी देसाई जो है भारत के पहले प्रधानमंत्री थे जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बजाय अन्य दल से थे। तो इंपॉर्टेंट चीज़ ये है इनका। बाकी इन्हें भारत की सर्वोच्च सम्मान यानी भारत रत्न और पाकिस्तान के सर्वोच्च सम्मान यानी निशान ए पाकिस्तान से भी सम्मानित किया गया था। तो मोरारजी देसाई के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट जो भी बनता है वो यहाँ पे इन्होंने दिया है। समता स्थल जो है किसके समाधि स्थल का नाम है? जगजीवन राम। अगर जगजीवन राम जी की बात करें तो भारत के उप प्रधानमंत्री ये रह चुके हैं और समाधि स्थल जो इनका समता स्थल है वो कहाँ पे है? दिल्ली में स्थित है, ठीक है। और नेक्स्ट आपका चैत्या भूमि। चैत्या भूमि किसकी समाधि स्थल का नाम है? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के। और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की अगर बात करें तो भारत के संविधान के निर्माता और ये माने जाते हैं या कहा जिन्हें कहा जाता है वो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। और इनकी जो समाधि स्थल है उनका नाम है, उसका नाम क्या है? समाधि स्थल का नाम है चैत्या भूमि। कहाँ पर है? दादर यानी मुंबई में स्थित है। और बाकी बाबा साहब भी इन्हें कहा जाता है, बाबा साहब के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। एकता स्थल की अगर बात करें तो एकता स्थल किसकी समाधि स्थल का नाम है? तो ज्ञानी जैल सिंह जी की, ठीक है, ज्ञानी जैल सिंह। और ज्ञानी जैल सिंह जी की बात करें तो ये आठवें राष्ट्रपति रहे हैं, यानी 1982 में को जो ये राष्ट्रपति बने थे आठवें नंबर के ज्ञानी जैल सिंह जी। बाकी और इनके टाइम की अगर बात करें तो अमृतसर में स्वर्ण मंदिर परिसर में ऑपरेशन ब्लू स्टार तथा प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी की हत्या प्रमुख घटनाएं यहाँ पे है, उनके कार्यकाल में ये हुआ था ऑपरेशन ब्लू स्टार और इंदिरा गांधी जी की हत्या भी लगभग उन्हीं के टाइम पे यहाँ पे हुआ था। एकता स्थल की अगर बात करें तो भारत की एकता और अखंडता का ये प्रतीक है और इसका अपना राष्ट्रीय महत्व भी है। यानी एकता स्थल कहाँ पे स्थित है बोलेगा तो दरियागंज न्यू दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट आपका है उदय भूमि। तो उदय भूमि किसकी समाधि स्थल का नाम है? तो के आर नारायण।
अगर के आर नारायण जी के इंपॉर्टेंट पॉइंट की अगर बात करें तो ये भारत के पहले दलित और मलयाली राष्ट्रपति थे। भारत के पहले दलित और मलयाली राष्ट्रपति ये थे। इनका जन्म अगर बात करें 1920 में हुआ था केरल के एक छोटे से गांव में, और 2005 में यानी army research and referral hospital यानी नई दिल्ली में उनका निधन हो गया था। कर्मभूमि नेक्स्ट है, कर्मभूमि किसके समाधि स्थल का नाम है? तो शंकर दयाल शर्मा इसका राइट हो जाएगा। शंकर दयाल शर्मा, शंकर दयाल शर्मा के बारे में जो अगर बात करें थोड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट, तो ये भारत के नौवें राष्ट्रपति थे, ठीक है। इनका कार्यकाल जो है 1992 से लेकर 1997 तक रहा और राष्ट्रपति बनने से पहले ये भारत के आठवें उपराष्ट्रपति भी थे। तो इंपॉर्टेंट चीज़, शंकर दयाल शर्मा जी नौवें राष्ट्रपति थे और इससे पहले ये आठवें उपराष्ट्रपति भी थे और भोपाल राज्य के मुख्यमंत्री भी ये रह चुके हैं, रह चुके थे। और 1999 को यानी दिल का दौरा पड़ने से इनकी मृत्यु हुई और कम भूमि में उनका अंतिम संस्कार किया गया। नेक्स्ट आपका है स्मृति स्थल। स्मृति स्थल बताना है कि किसकी समाधि स्थल का नाम है, तो अटल बिहारी वाजपेयी जी का। बाकी इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट अगर बात करें तो भारत के ये 10वें प्रधानमंत्री थे और 1996 तक ये भारत के पह भारत के प्रधानमंत्री थे। उसके बाद 1998 से 2004 तक ये भारत के प्रधानमंत्री रहे। थोड़ा सा यहाँ पे पॉइंट यहाँ पे मिस कर दिया, ये भारत के 10वें प्रधानमंत्री थे। उसके बाद 1998 से लेकर 2004 तक ये भारत के प्रधानमंत्री रहे और पूर्व प्रधानमंत्री यानी अटल बिहारी वाजपेयी जी हैं, 2018 को इनका निधन हो गया, 16 अगस्त 2018। और राष्ट्रीय स्मृति यानी राष्ट्रीय स्मृति स्थल नई दिल्ली में है जहाँ पे इनका अंतिम संस्कार हुआ। तो समाधि स्थल के बारे में हम आज हमने डिस्कस किया, कौन सी समाधि स्थल किसकी है और उनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को बाकी डिस्कस करेंगे टॉपिक नंबर 34 में। नेक्स्ट आपका टॉपिक की बात करेंगे, डिस्कस करेंगे उसके बारे में। 34 आपका Static gk series का टॉपिक नंबर 34 होगा। तो टारगेट हमारा 45 टॉपिक का है कम से कम। बाकी इसके बाद जो टॉपिक आपके इंपॉर्टेंट होंगे उन टॉपिक को हम करेंगे, बट एक चीज़ यहाँ पे है कि 45 टॉपिक तक लगभग आपका कंप्लीट हो जाएगा Static gk. तो Static gk बाकी कोई भी क्वेश्चन होता है, कोई भी डाउट होता है तो वो चीज़ आप कमेंट करके भी पूछ सकते हो या फिर टेलीग्राम पर मैसेज करके भी आप पूछ सकते हो। टेलीग्राम का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप ऐड हो सकते हैं, ठीक है। बाकी मिलते हैं टॉपिक नंबर 34 में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद, शुक्रिया, ऑल the best साथ देने के लिए, सपोर्ट करने के लिए। Take care, bye bye.